नवस्कार बहुत स्वागत है आपका 36 गर के नंबर 1 बुलिटन में मैं हूँ आपके साथ रितूगे अन्वानी सबसे पहले बात करेंगे रायपूर के महादेव सट्टा मामले में बड़ा अपडेट आपको बताएं 24 अगस्त तक जेल में भेजे गए हैं सभी आरोपी कौट ने नयायक रिमान पर भेज दिया है इस्पैशल कोट ने 24 अगस्त तक जेल भीजा है ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं मादेव सट्टा है अप मामले में मामले में ये बड़ा आपडेट सामिन आया ज़्यादा जानकारी लेंगे सहयों की युगल दिवारी अमारे साथ जुड़ गए हैं युगल महादेव सट्टा मामले में बड़ा ये जो अपडेट सामनी आया है ये सभी जो आरोपी है रिमान पर भेजे गए हैं न्याइक रिमान पर भेजे गए हैं आरोपी को आज कोट में विशेश अदालत में पेश किया गया था और इन आरोपियों में चंद्रबोथड़ वर्मा, सती चंद्राकर, धीमसी आदाओ, गिरिस, तलरेजा, सुरज चोखानी, असिन दास, मिशिन दिवान समय सभी आरोपी को कोट में पेश किया गया था और इन्हें विशेश अदालत ने पुगहे पक्षों के जो वकील है, दलील है, उसको सुनते हुए 24 अगर तक नियाएक रिमांड पर जेल भेज दिया है सभी आरोपी की रिमांड उस भी खत्म होई थी, इसके बाद इन्हें कोट में पेश किया गया था और इस प्रीडी की बीचे अदालत ने दोनों पक्षों को सुना और उसके बाद इन्हें फिर से जेल भेज दिया है और दूतिस तरफ अगर हम बात करें महाद्म सट्टा एक को ले करके तुलगातार का इस पुलासे हो रहे हैं और इस पर जात कर रही है साथ इसाथ जो इस्थानी पुलिस है 36 गड़ की रायपुर की पुलिस है अलग-अलग खिकालों पर दवीज जे रही है और यह भी जानतारी है कि उस तरी कारवाही के लिए केंद्री ग्रियमंत्राले को पतर भी निठा गया है अलग कि वो प्रिखक्तारवाही है लेकिन महाद्यो सक्तायथ पुरे तिस गड़ में बेन हो तो इसी समय काम भी किया जा रहा है इसके दरजनों आरोपियों की गिरतारी हुई है इडी ने बड़ी कारवाही कि सीबी ने भी इसके प्रिखक्त से मामले दर्ज करके आरोपियों से पूसाथ कर रही है और कई जो आला पुलिस के अधिकारी है उनके भी नाम महाद्यो सक्ताय एक पर आये थे कुछ जो राजनितिक जुड़े हुए लोग है उनके भी नाम आये हैं और कई जो इस मामले में जो नामज़द रिपूर्ट भी इदर लिए है तो अभी पूसाथ खिलाल प्रिचत से अलग अलग जान की जारी है वो सकता है कि जैसे इंपुट मिले उसके बाद और भी गिरिफ्तारी है बहुत बहुत शुक्रिया युगल जानकारी को साजा करने के लिए आप लगातार बने रहीगा फिर आपके पास लोटोंगी अगली ख़बर पर और आगे बढ़ते हैं आपकारी गोटाले मामले का जिक्र करते हैं आरूपी अर्विन सिंग और रिलोग सिंग धिलन को जेल भीजा गया कोटने 11 जुलाई तक नियाए खिरासत में भीजा है एडी की रिमान खत्म हो चुकिया और रिमान खत्म होने के बाद कोट में पेशी हुई कोटने 11 जुलाई तक जेल भीज दिया है ज़दा जानकारी लेंगे सायोगी युगल लगातार हमारे साथ जड़े हु इसे पहले जेल में जाके अफ्टारी करूड से गिरिप्तार किया उसके बाद गिरिप्तारी की सुचना पोस पर दी गई और न्याई गिरिबान पर इन्हें ले करके पूछतार अठी जा रही थी अफ्टारी गोटाला एक बड़ा लीजर इसके लगवाइशो करोड़ का इस है उन्हों ने नकली होलोग्राम जहां से बनाए गया था उसके जाकिरे को बरामत किया है एक अहम सबूत है तो इस पर लगातार पीडी करवाई कर रही है और चुकि रिमांड के उदी खत्म होगे थी दोनों आरोपी को तो इसलिए आज स्पेसल कोट पर पेस किया गया और आप तक हिंसा मामले में एक सोपच्पन आरोपियों के गरफतारी हो चुकी है और आपको बताएं आप जो गिरफतारी हुई है एक और गिरफतारी हुई है नाम जो है शेलेंद्र वंजारे बताया जा रहा है और जादा जानकारी के लिए सायो की दुरगेश हमारे साथ जुड़ गए है योगेश बलादा बाजार में जो हिंसा हुई उसी हिंसा वे एक और गरफतारी जी बिल्कुल आभरी तो आपको बतां दे कि लगातार बलादा बजार पुलिस की करवाई जारी उसमें लगातार अभी तक डिए जादा बाजार बाजार पुलिस द्वारा हिंसा के मामले में गरफतारी हो रही है कि जो युवक या जो आरूपी या जो लोग यो हिंसा में सामिल थे जो लगातार तोड़क और की जटने में अंजाम दे रही है उसमें आज दो आरूप गरफतारी साम को हुई है उसमें सैलेंट बंजारे और पहुर महिलांगे के नाम सामिना पुलिस की लगातार और पुलिस आगे खंदार दे कि अफिर कौन कौन आरूपी से सामिल है ठीक बहुत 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 शुक्रिया योगेश महिला थाना प्रभारी को जेल हुई है कोट ने उननस जुलाई तक न्याई क्रमान पर भीजा है महिला एटी आई को एसी बी ने गिरफतार किया बीस हजार के घूस लेते हुए गिरफतारी इसकी हुई थी 36 गर में 10 जुलाई को होने वाली बीजेपी कारे समीथी की बैठक का स्थान बदल चुका है अब कारे समीथी की बैठक भिलाई की जगह राइपूर में होगी इस बात की जानकारी बीजेपी महा सच्चुफ ने दी है बता दें इस बैठक में प्रदेश प्रभारी नितन नवीन सीएम साई समेथ 36 गर के बीजेपी के बड़े नेटा शामिल होगे राइपूर के दीन दयाल उडिटोरियम में इस बैठक का आयूजन होगा जिसमें 1200 से अधिक कारेकरता शामिल होगे इस बैठक में रहेंगे एक विडियाद बैठक हो रही है जिसमें लगबग 2500 से 2000 लोगों की उपस्तिती होगी जदा जानकारी के लिए सही होगी आकाश शुकला हमारे साथ जुड़ गए है आकाश बीजेपी कारेसमिल की बैठक होनी है और इस्थान में बदलाफ किया गया है बिलाई की जगा अब राइपूर में होगी बड़े दिगगज इसमें शामिल होंगे कैसी ये बैठक होगी और साथ ये साथ एस्थान में जो बदलाफ किया गया है आकर क्यों ये बिल्कुल ये बीजेपी कारेसमिल की बैठक है और जैसे पूर कारेकर्म के ताथ ताइक किया गया था कि बिलाई में या आयोजन होना है और इसके लिए लगतार तैयारियां चल रही थी कुछ को सिफ्ट किया गया है रहएपूर में पंडित दीन दयाल उपात है आडिटोरियम ये आयोजन होना है और इसमें केंद्री मंत्री सामिल होंगे इसके साथ ही प्रदेश के प्रभारी नितिन नवीन सामिल होंगे संगठन के तमाम पदादिकारी रहेंगे पहली बार ऐसा हो नाओ आने वाला है तो उसको लेकर एक तरीके जिस्कुल इसे बिगुल फूगना मान सकते हैं तो तमाम तयारिया ऐसी है जो भाजपा की तरफ से की जा रही है ठीक बहुत-बहुत शुक्रिया आकाश बिलासपूर का जिकर करते हैं भिलाई विधायक देवेंद्र यादव को जटका लगा है हाई कोट ने स्विकार की है चुनावी याचिका पूर्व विधायक प्रेम प्रकाश पांडी की है चुनावी याचिका बता दे देवेंद्र यादव ने सुनवाई न करने के लिए याच्चिका लगाई थी कतीस जुलाई को अगली सुनवाई होगी जादा जानकारी के लिए सही होगी उमेश मौर्या हमारे साथ जुड़ गए हैं उमेश देवेंडर यादव को जटका माने क्या कहें यह जो याच्चिका लगाई गई इसमें सुनवाई होनी हैं बताइए जानकारी दिजिए सुनों में उन्हें जुड़ जानकारी र्जानकारी दीजे में जो पूर विर्वयाइक प्रेंप्रकाश पांडें उन्होंने याचिका लगाई है एक गलत जानकारी पेंश करने का जी क्रिस्पे किया गया है जिसके सुनवाई की जाएगी अब इस पूरे मामले की जो सुनवाई हगी वह एक जिस जुलाई को तैय की गई है जी ठीक बहुत बहुत शुक्रिया उमेश सरगुजा प्रभारी मंत्री ओपी चौधरी ने प्रदेश में ACB की कारवाई को लेकर कॉंग्रस पर निश्याना साधा चौधरी ने आरोप लगाया कि कॉंग्रस की सरकार में खुद सरकार चलाने वाले भरष्ट थे ऐसे में भरष्ट अधिकारीयों पर ACB कैसे चापा मारती विश्णू देव सरकार में ACB को एक्टव किया गया जिसने भी भरष्टाचार किया है उसे बक्षा नहीं जाएगा सरकार में खुद सरकार चलाने वाले भरष्ट थे तो ACB उन पर छापा थोड़ी मालती ACB को एक्टिव करके इस पर्ष्ट रूप से भरष्टाचार के खिलाब जो विश्णू देव साय सरकार का मेंसेज है बहुत क्लियरिटी के साथे मेंसेज दिया जा रहा है और जो भी भरष्टाचार करेगा उसे बक्सा नहीं जाएगा 36 गर में एक बार फ़र से आंदोलन की आहट सुनाई दे रही है अपनी मांगों को लेकर प्रदेश के हजारों समविदा कर्मचारी 20 जुलाई को प्रदर्शन करेंगे बता दे कि राजश्व पटवारी संग ने भी आंदोलन की चेतावनी दी है साथी दो दिनों का अल्टि प्रदेशन 20 जुलाई 2024 को तूता नवर एक पूर में धानकरसन दारी कर रही है। इसरेली के माध्यम से हम अपनी समच्चाओं को सासन के समझ से मद्गूति से रखेंगे। मैं आपके माध्यम से प्रदर्श के समचता अनिमित करमेचारियों से अपफिल करूंगा कि अधि पूर्व एल्डर मैनों ने भी कॉंग्रस पार्टी से इस्तिफा दिया है। दंतिवारा के जिकर करते हैं इनामी नक्सली का सरेंडर हुआ है। कवरधावे पूलिस को बड़ी काम्याबी हाथ लगी है। पूलिस ने एक साल पहले हुई चोरी की वारदात का खुलासा किया। इस मामले के आरोपी तीन चोरों को भी गिरफतार किया। इनके पास से चोरी का सामान और चोरी के पैसों से खरी दी गई बाइक भी बरामत की है। चोरी से जो एमांट रिकवर हुआ था उससे उन्होंने समान खर्ड़ा है उसकी जप्ति की गई है। घटना में आज दिना के 6 लाग रुपए कुछ सोने चांदी के जवरात दो कार स्विफ्ट की और दो अस्कूटी इनकी अभी तक जप्ति की गई है। आगे टीम जाएगी रतलाम के लिए रवी को पकड़के उसके पशात और भी इसको नचांदी के जवरात हैं उसकी बरामत की की उमीदे हैं।